मुंबई के निकट माता बगलामुखी मंदिर के निर्माण के लिए आपके सहयोग की अपेक्षा रखते हैं। अगर आप सहयोग करना चाहते हैं तो पेटीएम, बैंक ट्रांसफर या यू पी आई से दान कर सकते हैं और ये दान इनकम टैक्स में आयकर धारा एटीजी के अंतर्गत टैक्स में छूट का लाभ ले सकते हैं। इसके बारे में अधिक जानकारी नीचे डिस्क्रिप्शन में दी गई है।
मुंबई के निकट Vajreshwari में दो दिन का चौंसठ Ygini Sadhana Shivir का आयोजन होने जा रहा है। इसमें सवा लाख से पाँच लाख मंत्र का अनुष्ठान होने जा रहा है। अगर आप शत्रु, कर्ज, बीमारी, तंत्र बाधा से परेशान हैं तो सुरक्षा के लिए ये साधना बहुत ही जरूरी मानी जाती है। इस साधना के द्वारा आप अपने पूरे परिवार को सुखमय जीवन दे सकते हैं। वहीं पर आप व्यापार, नौकरी और शत्रु से पूरी तरीके से सुरक्षा प्राप्त कर सकते हैं। अगर आप इस रोमांचक साधना को सीखना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, वहां से फॉर्म भर सकते हैं। नमस्कार, DivyaYogaashram की तरफ से आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम बात करेंगे हमारे दुकान धंधे की बढ़ोतरी के लिए। हम दुकान करते हैं, व्यापारी लोग दुकान चलाते हैं, व्यवसाय करते हैं, बहुत सी अड़चनों का सामना उनको करना पड़ता है, वो वही जानते हैं। दूर से देखने वालों को ये लगता है कि ये व्यापारी बहुत कमा रहा है, बहुत मजा कर रहा है, बहुत अच्छा कर रहा है, लेकिन असलियत में ये होता है कि जब उसके दिल से पूछो वो कितनी मेहनत करता है, कितने दुखों का सामना, कितने विघ्न का सामना करके वो अपने व्यवसाय को चलाता है, वो अपनी दुकान को चलाता है। तो आज उन्हीं लोगों के लिए एक खास एक प्रकार का प्रयोग है, और वो प्रयोग जो है आपको करना क्या है, वो प्रयोग है तुलसी का पत्ता। तुलसी के तीन पत्ते लीजिए, आप अपने हिसाब किताब के जो रजिस्टर होते हैं उसमें रख दीजिए, आपको लाभ मिलेगा। तुलसी के तीन पत्ते लीजिए, आप अपनी तिजोरी में रखिए, आपको लाभ मिलेगा। तुलसी के तीन पत्ते लीजिए, आप अपने गल्ले में रखे हो, अपने ड्रायर में रखो, आपको लाभ मिलेगा। लेकिन कैसे, क्या करें, आइए जानते हैं। ढीले ढाले वस्त्र पहनकर किसी भी शांत कमरे में बैठ जाएं। अगर जमीन पर नहीं बैठ सकते हैं तो किसी कुर्सी पर या सोफे पर शांत होकर, रिलैक्स होकर बैठ जाए। अपने सामने तांबे की प्लेट रखें। तांबे की प्लेट में तीन तुलसी के पत्ते, याद रखें तुलसी दो तरह की होती है, एक श्यामा तुलसी होती है जिसको कृष्ण तुलसी कहा जाता है, एक साधारण तुलसी होती है। श्यामा तुलसी के पत्ते हल्के से गहरे रंग के होते हैं, अगर वो तीन पत्ते मिले अच्छी बात है, और नहीं तो साधारण तुलसी के तीन पत्ते आप उस कॉपर की प्लेट में रखें। और वो रखने के बाद Sukari mudra लगाएं, दोनों आंखों के बीच में ध्यान दें, दस बार प्राणायाम करें।
होल्ड करें, जितनी देर तक हो सके रोक के रखें, धीरे से छोड़ें, फिर जोर से खींचें, जितनी देर तक हो सके रोक के रखें। ऐसे दस बार आप प्राणायाम करें। दस बार प्राणायाम करने के बाद विशिष्ट प्रकार का नारायण मंत्र, जिसको लक्ष्मी नारायण मंत्र कहते हैं, कि ओम श्रीम लक्ष्मी नारायण नमो नमः, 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 ओम श्रीम लक्ष्मी नारायण नमो नमः। ये मंत्र का आपको जाप करना है, एक माला दो माला, कोई बाइंडिंग नहीं है, दस माला बीस माला पचास माला, कुछ करने की जरूरत नहीं है। आप ये मुद्रा लगा लीजिए, एक माला कम से कम एक माला तो जप करें, यानी एक सौ आठ बार। आप दो सौ तीन सौ बार जप करें तो और भी अच्छी बात है, लेकिन कम से कम एक माला आप जाप करें उस तुलसी के पत्ते के सामने बैठकर। जब पूरा हो जाता है, एक माला पूरा हो जाता है, एक माला होने के बाद आप किसी को भोजन या कोई फल दान कर दो, पैसे दान नहीं करना, पैसे दान करना है तो मंदिर की दान पेटी में आप दान कर दो। उसके बाद जो तीन पत्ते हैं, तुलसी के तीन पत्ते हैं, इसको आप अपने गले में रखो या अपनी तिजोरी में रखो या अपने ड्रायर में रखो या आपकी जो फाइल है हिसाब किताब की उसके अंदर रखो। तीन पत्ते अगर आपको अपने फाइल में भी रखना है, हिसाब किताब के रजिस्टर में भी रखना चाहते हैं, तिजोरी में भी रखना चाहते हैं, गले में भी रखना चाहते हैं, तो नौ पत्ते रखो अपने सामने। तो प्लेट में नौ पत्ते रखो, तो उनमें से तीन पत्ते आप अपने हिसाब किताब की डायरी में रख दिया, तीन पत्ते आपने अपने गले में रख दिया, तीन पत्ते आपने अपने तिजोरी में रख दिया। ये लक्ष्मी आबद्ध प्रयोग कहा जाता है। लक्ष्मी आबद्ध मतलब रोकना। देखिए लक्ष्मी चंचल होती है, लक्ष्मी कभी भी रुकती नहीं है। लक्ष्मी का जो गुण है वो चंचल होता है। आज जो पैसे आपके पास हैं, जो नोट आपके पास हैं, वो शायद कल दूसरे के पास होंगे, परसों तीसरे के पास होंगे, तो ये होता ही रहता है। तो ये प्रयोग करने से लक्ष्मी आबद्ध होती है, लक्ष्मी रुकती है। इसीलिए आप अपनी तिजोरी में कंपलसरी, गले में रखो, कंपलसरी है ये भी। और आपका जो हिसाब किताब का जो बुक होता है, रजिस्टर होता है, उसमें भी ये तीन पत्ते रखो। इसलिए आप चाहो तो नौ पत्ते तांबे के प्लेट में रखो और उसके सामने मंत्र का जाप करो, बहुत बहुत लाभकारक होगा। और ये किसी भी गुरु पुष्य नक्षत्र को, रवि पुष्य नक्षत्र को, पूर्णिमा को और शुक्रवार के दिन शुरू कर सकते हैं। ये सिर्फ एक दिन का प्रयोग है, ये एक दिन का प्रयोग है। जब वो पत्ते महीना दो महीने तीन महीने के बाद खराब हो जाएं तो उसको पानी में डाल दो और उसकी जगह एक दिन का फिर प्रयोग करो और फिर रखो। आपको आश्चर्यजनक बेनिफिट मिलेगा, आश्चर्यजनक बेनिफिट मिलेगा। तो इस तरीके से आप ये उपाय करो। मेरा पूरा विश्वास है ये उपाय से आपको हंड्रेड परसेंट शत प्रतिशत लाभ मिलेगा। और अगर आपको लाभ मिलता है तो दूसरे की मदद अवश्य करें बिना स्वार्थ के।
धन्यवाद।